Hello friends, welcome back to be healthy channel. Be healthy channel के इस नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक विशेष प्रकार की सब्जी जिसे तुरई कहते हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों, तुरई गर्मी के मौसम में मिलने वाला एक बहुत ही बेहतरीन सब्जी है जिसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और इसके साथ साथ कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, पोटेशियम आदि पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होते हैं। इसके साथ साथ ही इसमें विटामिन ए, विटामिन सी और बी कम्प्लेक्स भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिसकी वजह से ये जो सब्ज़ी है हमारे लिए बहुत ही गुणकारी सब्ज़ी बन जाती है। दोस्तों, अगर आप इस सब्ज़ी को रोज़ाना अपने भोजन में शामिल करते हैं तो इसके बहुत ही ज़्यादा health बेनिफिट्स मिलते हैं। दोस्तों, तो आइए जान लेते हैं कि कौन-कौन से फ़ायदे मिलते हैं इस सब्ज़ी को खाने से। दोस्तों, अगर आपके शरीर में खून की कमी है तो इस सब्ज़ी में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो खून की कमी को दूर करने में मदद करते हैं। तुरई में एंटीवायरल और एंटीफंगल गुण होते हैं, जिसकी वजह से इसके नियमित सेवन से सर्दी, जुकाम और खांसी की जो समस्या हो जाती है उससे छुटकारा मिल जाता है। इसके साथ साथ ही तुरई में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है जो हमारी आंतों को साफ़ करके कब्ज की जो शिकायत होती है वो दूर करता है। अगर किसी को पीलिया की शिकायत है यानी जॉन्डिस की शिकायत है तो इसका सूप निकाल कर के देने से जॉन्डिस में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। इसमें कुछ ऐसे एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो लीवर की जो समस्या होती है, लीवर में सूजन की जो समस्या होती है, उससे ये कारगर तरीके से ठीक करने में मदद करता है। इसके साथ साथ तुरई के पत्तों को दो गिलास पानी में उबालकर उसमें नमक डालकर पिलाने से बच्चों के पेट के जो कीड़े होते हैं वो मर जाते हैं। अगर गर्मी के मौसम में इस तोरई सब्ज़ी का रोज़ाना हम अगर इस्तेमाल करते हैं या सूप के रूप में इस्तेमाल करें या सब्ज़ी के रूप में इस्तेमाल करें तो इससे जो लू लगने की जो समस्या होती है उससे भी हम बच सकते हैं। इसके साथ साथ तोरई के पत्तों को पीसकर लहसुन के साथ मिला कर के किसी फंगल इन्फेक्शन पे लगाया जाए, जैसे दाद खाज खुजली पे लगाया जाए तो उसमें भी काफ़ी आराम मिलता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैंने आपको तुरई सब्जी के बारे में बताया, इसके health बेनिफिट्स के बारे में बताया। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। ऐसे ही और वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सब्सक्रिप्शन के साथ।